सुशांत चौधरी जी न्यूयॉर्क से।
राधे राधे।
राधे राधे महाराज जी। महाराज जी, हमें कहा जाता है कि हम कर्ता भाव और भोक्ता भाव का त्याग करें और प्रभु को ही सब कार्य के रूप में जानें। अच्छे या बुरे फल के पात्र कैसे?
पहले पहले आप त्यागिए तब आपको पता चलेगा ना। या बुद्धि की धरा से जो तर्क उपस्थित कर रहे हैं तो आप कर्ता भाव से ही तो कर रहे हैं ना। तो आप कर्ता भाव को त्यागिए तब आप उस स्थिति को झांक पाएंगे ना, तब वो समझ पाएंगे ना। कर्ता कर्ता भाव त्यागने का साधन तो कीजिए। आप अपने को क्या मानते हैं?
मनुष्य।
मनुष्य। मनुष्य में कहाँ हो आप?
हाँ, शरीर में, vrindavan में।
कहाँ हो? नहीं, इस शरीर में कहाँ हो तुम? यहाँ भी दिल का भी ऑपरेशन होता है, छाती, अल्ट्रासाउंड, सिटी स्कैन, एक्सरा, स्थूल बॉडी। आप स्थूल बॉडी नहीं हो, आप कहीं पकड़ में नहीं आए, ना अल्ट्रासाउंड में आए, ना एक्सरा में आए, ना सिटी स्कैन में आए। आप आए मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, पांच ज्ञानेंद्रियां और पांच कर्मेंद्रियां अंदर। इसके बाद सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण से बना हुआ स्वभाव कारण शरीर है। इन तीनों शरीरों के परे आपका स्वरूप है। चुंबक के प्रभाव से उन सामग्रियों में हिलन डुलन प्रारंभ हो जाएगा। चुंबक चाह नहीं रहा, अचाह है, उसका प्रभाव ऐसा है। ऐसे आत्मस्वरूप के तेज से ये तीनों शरीर पावरफुल हो गए और तीन गुणों के प्रभाव से, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण प्रभाव से कर्म की क्रियाएं होती हैं और क्रिया की जो पावर शक्ति है वो आत्म तत्व से प्रकट हो रही है, अपने आप हो रही है। अचाह स्थिति आप समझ पा रहे हैं ना? जैसे चुंबक, चुंबक में कोई चाह तो नहीं, वो तो संकल्प तो नहीं कर रहा कि लोहा हिले, लेकिन उसका एक प्रभाव है। ऐसे आत्मशक्ति का, उस परमात्मा शक्ति का एक प्रभाव है। स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर, कारण शरीर, और आप वो आत्मस्वरूप हैं। आप हुए ना करता, ये तीनों गुणों से हो रहा है। अभी तमोगुण आ जाए तो आपके एक्शन में क्रोध आ जाएगा, रजोगुण आ जाए तो भोग विलासता जनित बातें हैं, सतोगुण आ जाए तो आप शांत गंभीर मुद्रा, भागवतिक प्रश्न, स्थूल के, सूक्ष्म के, कारण के, सतोगुण के, रजोगुण के, तमोगुण के। तो ये कहा नहीं जाता, ये है। आप दृष्टा मात्र हैं, पर आपने अपने दृष्टा भाव को भूल गए। अब आप कर्ता भाव में आ गए। जैसे आप इस समय मनुष्य हैं, आपको पक्का सौ परसेंट है, है नहीं पुरुष, तो आपको ध्यान नहीं करना पड़ेगा। आप जिसमें तदात्म में बोल देंगे मैं पुरुष हूं, स्वप्न में या जागृत में या सुसुप्ति के बाद कभी आपको चेष्टा से जानना नहीं पड़ा कि आप पुरुष हैं क्या। स्वभाव में बैठ गए हैं ना आपके। आप पुरुष नहीं, आप कभी स्त्री भी थे, आप कभी सुअर। <laughs> दूसरे के शरीरों को जाके आपने जलाया है कि नहीं जलाया?
जलाया नहीं, पुराने जन्मों में जलाया।
जलाया हो नहीं आपने? अब नहीं, अभी इस जन्म में तो देखा होगा ना किसी को जलते हुए, तो इन शरीरों की अंतिम क्रिया तो जानते हुए यही होती है। तो शरीर तो हो नहीं सकते तुम, क्यों?
हाँ, शरीर शायद नहीं है, मन, मन भी नहीं है।
मन भी स्वभाव के हैं, बड़े राजसिक स्वभाव, बड़ा बड़ा राक्षसी स्वभाव का है। ये तो गुणों का प्रभाव है। आप नहीं है ना आप राक्षसी हैं ना सात्विक हैं, आप तो गुणातीत हैं। उसी भाव को कहा जाता है कि ये कर्ता भाव केवल बुद्धि से कहने से कि मैं करता नहीं हूं, इससे नहीं जाएगा। ये है, ये साधना से जाता है। जब भजन और निर्मल हो तो नीचे क्या है हम देख सकते हैं। ऐसे ही शांत और निर्मल अंतःकरण में भगवत स्वरूप का साक्षात्कार, जो आपकी आत्मा आत्मस्वरूप का साक्षात्कार होता है, तब ये पता चलता है कि नहीं, मेरे द्वारा ये सब नहीं होता। और जब मैं का भाव हट जाता है तब इससे कभी पाप नहीं होते। शुभ और अशुभ, पुण्य और पाप कहे जाते हैं। अवश्य में भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम, आपको भोगना पड़ेगा। अब ज्ञान जब हो जाता है उसी समय जीवन मुक्त हो जाता है, क्योंकि उसी पवित्र ज्ञान से जीव देखा कि न मैं करता हूं न भोगता हूं, ये सब मायाकृत हो रहा है, मैं शरीर, अब पाप क्षीण हो जाते हैं और निर्मल निर्विकार, क्योंकि नया पाप होना नहीं, क्योंकि पाप होता है मैं करता से, मैं ये भोगूंगा, मैं देखूंगा, मैं चखूंगा, मैंने ये किया, मैं ये करूंगा। कोई भी क्रिया होने के पहले उसका चिंतन होता है, और चिंतन में मैं करूंगा। अंदर देखो आप पहले, आज हमें वृंदा आप नहीं आए हो, आपको लाया गया है। आपको अगर प्रियाजू कृपा ना करती तो vrindavan नहीं आते। श्री राधिका कृपा बिन सबके मन अनगम, भगवान अगर कृपा नहीं करते तो आप यहाँ नहीं आ सकते। अब मोहि भाव भरोस हनुमंता, बिनु हरि कृपा मिले नहीं संता। तो अब जब इस सूत्र से आप सोचेंगे तो आप बिल्कुल कह देंगे कि मेरे आने की सामर्थ्य नहीं थी, मैं तो आ ही नहीं सकता था, मुझे लाया गया है। तो अंदर ले जाइए तो आप असंग हैं, आप ना vrindavan आए हैं और ना आपने कभी कुसंग किया है, आप एक आत्मस्वरूप हैं। ये शरीर धर्म से सब कुछ हो रहा है, और इसका फल होगा कि जब आप अपने स्वरूप को जान जाएंगे तो जो आप हैं वही परमात्मा, जो परमात्मा वही आत्मा, इतना भी अंतर नहीं। आपका ये रूप नहीं कि नहीं बोलेंगे ना। और एक बहुत ट्रेन खींचती है बिजली, बिजली, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां, किलोमीटरों हाइड्रोजन प्रकाश, वो भी बिजली। तो उस बिजली में उस बिजली में अंतर नहीं है, यंत्र में अंतर। वो जीरो वाट का है, वो हजारों वाट का है, समझ रहे ना। में बिजली है जबकि आप ही बिजली हो। अंतर यह है अज्ञान का कि हम समझते मेरे में परमात्मा रूपी बिजली है, मैं अलग हूं और परमात्मा अलग मेरे अंदर है। ऐसा नहीं है, वही पावर है, वही पावर है। वो जब पावर का ज्ञान होगा तो सब में वही एक ही पावर है। हमारा कर्म हो रहा है, आप स्वीकार करते हो क्या कि मैं करता हूं?
नहीं।
इनको दुख सुख हो रहा है, आपसे क्या मतलब है? ऐसे ज्ञानी को इस शरीर के कर्म और इस शरीर के दुख सुख से कोई मतलब नहीं होता, समझ रहे हो? अभी दुख सुख का अनुभव हो जाएगा। ये आपके भाई हो या आपके प्रिय रिश्तेदार हो या प्रिय प्राण प्रिय मित्र हो, तो इनकी सोच में भी आपको कष्ट होगा। आनंद से, स्वीकृति से हम दुख सुख के भोक्ता बने। बहुत ध्यान से समझना। जैसे अभी आप सूचना आ जाए कि मथुरा और vrindavan के बीच में एक्सीडेंट हुआ, चार लोग मारे गए, तो आप कहोगे सत्संग के बीच में आप ऐसा क्यों बोल रहे हो, शांत रहिए ना, व्यर्थ की वार्ता क्यों करते हो? बोले नहीं उसमें आपके मामा थे। ये हरकत क्यों हो गई, पहले वाले में हरकत क्यों नहीं? क्योंकि संबंध नहीं पता था। अब क्या हुआ, हमारे मामा थे ना, मौसिया थे, हमारे जीजा थे, हमारे अमुक थे, संबंध में हरकत हो गई ना, ये संबंध में हरकत हो रही, इसको हमारा नहीं माना, इसे सीधे मैं मान लिया। यही अज्ञान, और इसी मैं के कारण हमारा जन्म मरण हो रहा है। अब आचरणों के कर्ता भाव का पहले त्याग करो कि मैं गंदे आचरण करूंगा ही नहीं। जब अच्छे आचरण करोगे तो हृदय शांत और निर्मल होगा, तो अच्छे आचरण का कर्ता भाव छूट जाएगा। जहां अच्छे आचरण का कर्ता भाव छूटा तो आपका जो स्वरूप है वो आपकी ही भाव में झलकने लगा, अपना स्वरूप अपने द्वारा, और शांत परमात्मा, चाहे गृहस्थ हो चाहे विरक्त, ये स्थिति आ जाती है उसकी। इसके लिए नाम जप करो, अच्छे आचरण करो, दूसरों को सुख पहुंचाने की भावना करो, फिर आगे आगे की बात जान जाओगे, है नहीं। अब छत में क्या हो रहा है, हम नीचे नीचे अनुमान लगा के तर्क वितर्क करें तो फिर लड़ाई झगड़ा हो सकता है, लेकिन सीढ़ी से चढ़ के जाओ, चाहे लिफ्ट से चढ़ के जाओ या दूसरी छत में, लेकिन हो ऊंचाई वही, तभी आप देख पाओगे कि सामने वाली छत में क्या हो रहा है। ऐसे ही ये जो ज्ञान की भूमिका है, चाहे जिस साधन से आओ, इसी ऊंचाई पे आओ, तब आप उसको जान पाओगे। तर्क वितर्क होता है कि दोनों देख नहीं पाए और झगड़ रहे हैं, अगर एक तो जब हम इस आध्यात्मिक विषयों का वास्तविक रहस्य जानना तो हमें साधना करनी पड़ेगी। उसको केवल हम बातों से या शास्त्रों से नहीं जान सकते, उसके लिए हमें खुद चलना पड़ेगा, खुद अनुभव करना पड़ेगा। देखो, प्यास लगती है, भूख लगती है, काम भाव सताता है, क्रोध आता है, हम कामी हैं, हम क्रोधी हैं, जबकि मैं में कुछ नहीं है, मैं में कुछ नहीं है, सब अंतःकरण में। भूख प्यास प्राणों का धर्म है, देखना नेत्रेंद्रिय का है, सुनना कान का धर्म है, स्वाद लेना रसेंद्रिय का है, भोग करना जनेन्द्रिय का है। मैंने चखा, मैंने वो, यही अज्ञान है। अब ये अज्ञान बातों से तो जाएगा नहीं। जासु कृपा सब भ्रम मिट जाई, गिरजा सोई कृपाल रघुराई। भजन जितना नाम जप करोगे, जितना साधन भजन करोगे, उतने ज्ञान आपको आता जाएगा। समझ पा रहे हैं आप? जी।